नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं उत्तरप्रदेश विधानसभा RO/ARO exam का फुल पेपर रिव्यू और उसका सॉल्यूशन भी हम बताएंगे। ये पेपर आज 24 जनवरी 2021 को सुबह 10 से 12 आयोजित किया गया था। तो जो लोग भी जो है पेपर को दिए हैं या फिर नहीं दिए हैं, आप लोग इसे एक बार जरूर देख लीजिएगा किस तरह के प्रश्न जो है परीक्षा में पूछे गए हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। तो चलिए, तो यहाँ आप देख सकते हैं ये आज का पेपर है RO/ARO का विधानसभा, और हम जो है खुद पेपर को दिए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा नाम लिखा हुआ है, ऑलरेडी सिग्नेचर किया गया है। तो चलिए देखते हैं, कुल 100 प्रश्न जो है पूछे गए थे। इसमें 50 प्रश्न आपको बता दें कि जीएस से पूछे गए थे, 50 प्रश्न जीएस से पूछे गए थे और 50 जो है वह हिंदी से पूछे गए थे। तो टोटल 100 प्रश्न पूछे गए थे और टाइम ड्यूरेशन जो था आपका 2 आवर यानी कि 2 घंटे का था। तो सामान्य अध्ययन का जो है पहला प्रश्न पूछा गया था आपसे, 2018-19 के अनुसार निर्यातों में भारतीय राज्यों में उत्तर प्रदेश का स्थान कौन सा है? तो इसका आंसर हम बता दें कि उत्तर प्रदेश का रैंक इसमें जो है छठवां था। 2018-19 का डाटा पूछा गया है, याद रखिएगा। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन था, प्लांट टिश्यू कल्चर के पिता कौन है? Father of plant tissue culture. तो यहाँ बी ऑप्शन से हो जाएगा हर्बर्ट लैंड, बी ऑप्शन जो है सही है दूसरे का। और तीसरा जो प्रश्न है आपका, प्री कैम्ब्रियन युग की चट्टानें पाई जाती हैं, तो यह गोंडवाना में पाई जाती हैं, सी ऑप्शन सही है तीसरे का। चौथा जो प्रश्न पूछा गया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का सर्वाधिक दुष्प्रभाव क्या था? तो यहाँ बी ऑप्शन सही हो जाएगा, कंपनी से क्राउन को शक्ति का स्थानांतरण। और पांचवा जो प्रश्न पूछा गया था, निम्न में से कौन सा गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत है? तो गैर पा-, पारंपरिक ऊर्जा स्रोत में आ जाएगा पवन ऊर्जा आपका, और कोयला, पेट्रोल, डीजल, ये सभी पारंपरिक ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत आएंगे। और छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रदेश रोटी का डलिया कहा जाता है? तो यहाँ देश नहीं पूछा गया, प्रदेश पूछा गया, तो वह शीत-, शीतोष्ण घास भूमि प्रदेश होगा, और देश पूछा जाता तो वह आपका यूक्रेन, यह रोटी का डलिया कहलाता है। और सातवां प्रश्न है, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव अंगीकार किया यानी कि स्वीकार किया था? तो वह लाहौर अधिवेशन 1929 में, बी ऑप्शन सही है यहाँ। और आठवां जो प्रश्न पूछा गया है रीजनिंग से है, एक निश्चित कूट भाषा में दिया गया है C A N D O U R को N A C D R U O लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में A B R E A S T को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि स्टार्टिंग के 3 वर्ड जो है उल्टे लिखे गए हैं यहाँ, और चौथा जो वर्ड है सेम लिख दिया गया, फिर आपका लास्ट का जो 3 वर्ड है उसे उल्टा लिखा गया। उसी तरह आप इसे भी लिख देंगे, तो यहाँ आप देख सकते हैं 3 वर्ड आप उल्टे लिखेंगे तो आर बी ए हो जाएगा, यानी कि आप देख सकते हैं आर बी ए केवल एक ही ऑप्शन में है, वो भी ए ऑप्शन में, तो ए इसलिए आपका सही हो जाएगा। आगे भी आप देख सकते हैं मिला के।
तो आठवां का जो है ए ऑप्शन से हुआ। नौवां क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता के समय इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो वह थे J B Kripalani, C option सही हो जाएगा यहाँ। दसवां प्रश्न है, प्रमुख गरीबी निवारण पहल जीविका से संबंधित पहलू कौन सा है? तो यह आजीविका प्रोत्साहन, सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। और ग्यारहवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस शहर में भारत का पहला अंडर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट जिसकी शुरुआत मार्च 2022 से होगी, यह कहाँ? तो कोलकाता हो जाएगा, सी ऑप्शन से हो जाएगा। कोलकाता में हुगली नदी के नीचे जो है पहला अंडर वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट जो है शुरू किया जा रहा है और ये स्टार्ट कब से होगा? तो मार्च 2022 से। बारहवां प्रश्न है, निम्न में से किस वर्ष में परंपरागत कृषि विकास योजना यानी कि पी के वी वाई को शुरू किया गया था? तो यहाँ जो सही हो जाएगा बी ऑप्शन से हो जाएगा, 2015 में परंपरागत कृषि विकास योजना यानी कि पी के वी वाई की शुरुआत की गई थी। और अगला क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन किस घटना से पहले घटित हुआ था? तो यह घटित हुआ था आपका गांधी इरविन समझौता से पहले। याद रखिएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन ये 6 अप्रैल 1930 से जो है शुरू हुआ था और गांधी इरविन समझौता आपका 5 मार्च 1931 को हुआ था। तो पूछा गया है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन किस घटना से पहले घटित हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता से पहले घटित हुआ था। और अगला जो प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थलों में से कौन सा एक स्थल गुजरात में स्थित है? तो यह है लोथल, डी ऑप्शन सही है। और पंद्रहवां प्रश्न है, कोसल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो श्रावस्ती थी, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, आप सबको पता होगा। सोलहवां प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति यानी कि रिटायरमेंट की आयु पूछा गया है, कितने वर्ष है? तो यहाँ सी विकल्प से हो जाएगा पैंसठ वर्ष। याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट का रिटायरमेंट जो यानी कि जजों का रिटायरमेंट एज है वह पैंसठ वर्ष है और हाई कोर्ट का जो है वह बासठ वर्ष है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, सी ऑप्शन सही हुआ। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस वर्ग के वरिष्ठ नागरिकों के लिए केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय वयोश्री योजना प्रारंभ की गई है? तो यहाँ सी विकल्प से हो जाएगा, बीपीएल। बीपीएल श्रेणी में जो भी आएंगे उनको जो है राष्ट्रीय वयोश्री योजना उनको जो है प्रदान किया जाएगा, यहाँ सी ऑप्शन से हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है आपका, नागार्जुन स्तूप का निर्माण किस युग में हुआ था? तो यहाँ आपका सी विकल्प से हो जाएगा, गुप्त युग में। उन्नीसवां प्रश्न, एक तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए एक आदमी अपने दोस्त को बताता है कि वह मेरे पिता की पत्नी के इकलौते बेटे की बेटी है। तस्वीर वाली लड़की का आदमी से क्या रिश्ता है? रीजनिंग का प्रश्न है, पूछा गया आपसे। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ ए विकल्प से हो जाएगा पुत्री का। एक दिया गया है तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए एक आदमी ने कहा कि वो अपने दोस्त को वह बता रहा है कि वह मेरे पिता, यानी कि ये मान लीजिए आदमी हो गया, तो आदमी कह रहा है कि मेरे पिता की पत्नी, यानी कि मेरे पिता, पिता हुए आदमी का पिता है और पिता की पत्नी, और फिर कह रहा है कि पिता की पत्नी के इकलौते बेटे, यानी आदमी स्वयं होगा वह और आदमी की बेटी। तो वही पूछा गया कि तस्वीर वाली लड़की का आदमी से क्या रिश्ता होगा, तो पुत्री होगा, यहाँ ये विकल्प से हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है आपका, लानोज घास के मैदान पाए जाते हैं कहाँ पे? तो यह वेनेजुएला में पाए जाते हैं, बी विकल्प से हो जाएगा। और ब्राज़ील में जो घास के मैदान को क्या कहा जाता है, कैम्पोज कहा जाता है, और अर्जेंटीना में पंपास कहा जाता है। तो यहाँ बी ऑप्शन से हो जाएगा। इक्कीसवां प्रश्न है, भारत में किस वर्ष में योजना आयोग की स्थापना की गई थी? तो योजना आयोग का स्थापना हुआ था पंद्रह मार्च 1950 को। पंद्रह मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया था, लेकिन अब योजना आयोग का नाम बदल कर कर दिया गया है नीति आयोग। और कब किया गया? तो एक जनवरी 2015 को किया गया। बाईसवां प्रश्न, यूरोप महाद्वीप में सबसे ऊंची पर्वत चोटी पूछा गया है, कौन सा है? तो बी ऑप्शन से हो जाएगा माउंट एल्ब्रुस। तेईसवां प्रश्न है आपका, यदि काले को लाल कहा जाता है, लाल को पीला कहा जाता है, पीले को नीला कहा जाता है, नीले को हरा कहा जाता है, तो आसमान का रंग क्या होगा? तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ कह रहा है कि नीले को हरा कहा जाता है, आसमान का रंग कैसा होता है? नीला। तो नीले को क्या कहा जा रहा है? हरा। तो यहाँ पूछा गया कि आसमान का रंग क्या होगा, तो हरा होगा, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। चौबीसवां प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत के शासक के रूप में रजिया सुल्तान का उत्तराधिकारी कौन बना? तो रजिया सुल्तान के बाद उत्तराधिकारी जो बना था वह था बहराम शाह, ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। पच्चीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शहर में गृह मंत्रालय ने भारत की पहली साइबर अपराध निरोधक इकाई आश्वस्त की शुरुआत की है? तो यह गांधीनगर गुजरात में किया गया है, डी ऑप्शन सही है। छब्बीसवां प्रश्न है, शुंग राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तो वह था देवभूति, सी ऑप्शन यहाँ भी सही हो जाएगा। और सत्ताईसवां प्रश्न है, राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है किस अनुच्छेद के अंतर्गत? तो राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद 356 के अंतर्गत लागू किया जा सकता है। 360 में है वित्तीय आपात, ध्यान दीजिएगा 360 वित्तीय आपात है, और तीन सौ बावन जो है वह आपका तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात दिया गया है। तो यहाँ पूछा गया राष्ट्रपति शासन, तो तीन सौ छप्पन अनुच्छेद के अंतर्गत। अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसमें रेलवे मार्ग की कुल लंबाई सर्वाधिक है? तो यह उत्तर प्रदेश में है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है वो आपका, धारावी मलिन बस्ती किस शहर में स्थित है? तो यह मुंबई में है धारावी, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है आपका कि हरिदास जयंती प्रतिवर्ष कहाँ मनाई जाती है?
तो यह वृंदावन में मनाया जाता है। सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। राधा अष्टमी के दिन जो है हर वर्ष वृंदावन में हरिदास जयंती के रूप में जो है मनाया जाता है। और अगला जो प्रश्न है, निम्न में से किसने नालंदा बौद्ध विहार का निर्माण कराया था? तो कुमार गुप्त प्रथम ने कराया था। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। बत्तीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने वैष्णव धर्म को संरक्षण प्रदान प्रदान किया था? तो गुप्त वंश के शासकों ने वैष्णव धर्म को संरक्षण प्रदान किया था। सी ऑप्शन सही है। तैंतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक राज्य पंचायती राज स्थापित करने वाला प्रथम राज्य था? तो आप सबको पता होगा राजस्थान का नागौर जिला, जहाँ से पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की गई थी। और अगला जो क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा किसान आंदोलन सीधे तौर पर असहयोग आंदोलन से प्रभावित था? तो वह था रायबरेली एवं फैजाबाद का किसान आंदोलन, जिसे एका आंदोलन कहा जाता है। उन्नीस सौ बीस इक्कीस में ये भी जो है आपका शुरू हुआ था। और यहाँ दिया गया कि दी गई आकृति का दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। तो आकृति दी गई है, उसका दर्पण प्रतिबिंब आपको बताना है। सी ऑप्शन यहाँ सही होगा इसका। छत्तीसवां प्रश्न है, कोरोना की स्पुतनिक वैक्सीन निम्नांकित में से किस देश द्वारा विकसित की गई है? तो ये आप सबको पता होगा, रूस के द्वारा विकसित विकसित किया गया स्पुतनिक फाइव जो है नाम है इसका। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से किसको भारत से I N S Sindhuvir मिलता मिला है? यानी कि भारत से किस देश को I N S Sindhuvir दिया गया है? तो यह भारत से म्यांमार को दिया गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अड़तीसवां प्रश्न है, भारत में कजली कंजली आर्द्रभूमि क्षेत्र यह किस राज्य में स्थित है? तो कंजली झील पंजाब में है, यहाँ ए ऑप्शन सही है। और उनतालीसवां प्रश्न है, स्टील की मिश्र धातु का उपयोग ऑटोमोबाइल के पार्ट्स जैसे एक्सल व बाल बियरिंग बनाने में किया जाता है, वह है तो वह स्टेनलेस स्टील होता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और चालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सही मिलान नहीं है? तो आप देख सकते हैं देख सकते हैं यहाँ पे आपको बताना है कौन सा सही मिलान नहीं है। तो ए जो है विटामिन ए रतौंधी बिल्कुल सही है, vitamin B twelve beri beri गलत है, विटामिन बी वन से होता है बेरी बेरी, ना कि बी ट्वेल्व से। विटामिन ई मांसपेशी कमजोरी सही है, विटामिन के खून का थक्का जमने में बढ़ा हुआ समय, तो सभी सही है आपका। और बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा, vitamin B twelve beri beri यह मिलान सही नहीं है। और इकतालीसवां प्रश्न है आपका, दिए गए शब्दों को अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में व्यवस्थित कीजिए और उसे चुनिए जो मध्य में आता है। तो आपको जो है यहाँ अरेंज करना है अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में। तो पूछा गया कि मध्य में जो आए उसे आपको बताना है। तो पांच टोटल हैं, मध्य में आप देख सकते हैं सबसे पहले आएगा आपका, तो यदि डिक्शनरी के अकॉर्डिंग अरेंज करेंगे आप तो एस एच ए यानी कि पांचवा सबसे पहले आएगा S H A R P, उसके बाद आएगा आपका एस एच ओ सी के, और तीसरे पे आएगा S N double O K E R snooker, यानी कि आपका मध्य में ए ही आ जाएगा, चौथा स्नूकर, तो सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा।
और अगला जो प्रश्न है आपका, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने वाली युक्ति पूछा गया है, तो यह कहलाता है दिष्टकारी। अंग्रेजी वर्जन देखिएगा समझ में आ जाएगा, रेक्टिफायर कहलाता है। और अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसका संबंध रेशम कीटों से है? तो सेरीकल्चर, ये विकल्प सही हो जाएगा, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन से है। और अगला जो प्रश्न है आपका, कोविड नाइन्टीन महामारी के समय में निम्न में से किस एक्ट के तहत भारत सरकार ने फेस मास्क व सैनिटाइजर अनिवार्य वस्तु घोषित की है? तो वह आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के तहत, डी ऑप्शन सही है यहाँ। पैंतालीसवां प्रश्न है, यूनिसेफ द्वारा बच्चों के अधिकार समर्थक अभिवक्ता के रूप में किस बॉलीवुड सेलिब्रिटी को नियुक्त किया गया है? तो आयुष्मान खुराना को नियुक्त किया गया है, डी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। और अगला जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है? तो यह है झरिया, झारखंड। और सबसे पुराना जो है वह रानीगंज है, याद रखिएगा सबसे पुराना रानीगंज है और सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र जो भारत का है वह झरिया है। सैंतालीसवां प्रश्न है, भूपर्पटी में सर्वाधिक बहुलता में भार द्वारा उपस्थित तत्व कौन सा है? तो बहुत से लोग नाइट्रोजन सही करके आए होंगे, गलत है, ऑक्सीजन यहाँ से होगा, सी विकल्प। वायुमंडल में पूछा जाता है तब नाइट्रोजन होता है आपका, वायुमंडल में 78% नाइट्रोजन पाया जाता है। और यहाँ जो पूछा गया है आपसे कि भूपर्पटी यानी कि क्रस्ट, क्रस्ट में सर्वाधिक बहुलता में उपस्थित तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन 46% जो है पाया जाता है। और अगला जो प्रश्न है आपका 48, यहाँ दिया गया प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित कीजिए एवं दी गई आकृति श्रेणी को पूर्ण कीजिए। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये एंगल जो बना है 90 डिग्री का बना है और बाद में आपको 45 डिग्री किया गया है और ये एंगल जो है आपका 180 डिग्री है और इसे आधा करेंगे तो आपका 45 होगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ ए विकल्प सही होना चाहिए। और अगला जो प्रश्न है आपका, नीति आयोग ने शिक्षा और स्वास्थ्य क्षेत्र में रूपांतरण हेतु राज्य सरकारों के साथ कौन सी योजना शुरू की है? तो यह है 7 प्रोग्राम, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और पचासवां जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत का लघु रूप कहलाता है? तो यह है मॉरिशस। आप सर्च करेंगे तो फिजी आपको मिलेगा भारत का लघु रूप, लेकिन फिजी ऑप्शन में नहीं है यहाँ, सी ऑप्शन सही होगा मॉरिशस। अब जो है आपका सेकेंड पार्ट जो है वह हिंदी से पचास प्रश्न है, तो कुल सौ प्रश्न पूछे गए थे, पचास जीएस और पचास हिंदी से। तो इक्यावनवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से वरदान का, वरदान शब्द का विलोम आपको बताना है क्या होगा? तो वरदान का विलोम हो जाएगा अभिशाप, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। बावनवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से मेह शब्द का तत्सम रूप कौन सा होगा? तो मेह मेघ, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। तिरपनवा है आपका, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द बताना है आपको, यानी कि गलत कौन सा लिखा गया है। तिथि सही है, नीति भी सही है, परिवार भी सही है, पूर्ति आपका गलत लिखा हुआ है, तो डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और चौवनवा प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से किस समूह में सही विलोम शब्द नहीं है?
तो यस अपयस सही है, मूढ़ ज्ञानी ये भी सही है, निर्माण और रचना ये जो है आपका सही विलोम नहीं है, और लौकिक अलौकिक ये भी सही है, तो यहाँ सी विकल्प आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विशेषण की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो यहाँ जो है विशेषण की दृष्टि से पूछा गया है, तो बी ऑप्शन यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि भगवान बुरे लोगों की बुरी बुरी कुदृष्टि से बचाए, तो ये जो है विशेषण की दृष्टि से देखा जाए तो ये आपका सही नहीं है, बाकी सभी सही हैं। और छप्पनवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो यहाँ ये विकल्प मेरे हिसाब से अशुद्ध है। आपके प्रश्न का समाधान मेरे पास है, यहाँ समस्या का समाधान होता है, प्रश्न का उत्तर होना चाहिए यहाँ, तो ये ऑप्शन यहाँ आपका अशुद्ध है। अगला जो प्रश्न है, जो पहले जन्मा हो वाक्यांश के अर्थ को स्पष्ट करने वाला उचित शब्द कौन सा है? तो जो पहले जन्मा हो अग्रज कहलाता है। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अतिवृष्टि शब्द का विलोम बताना है, क्या होगा? अतिवृष्टि, अनावृष्टि, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। उनसठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से समूह के सभी शब्द गंगा के पर्यायवाची हैं? तो यहाँ बी विकल्प से हो जाएगा, सुरसरी, मंदाकिनी और त्रिपथगा, ये सभी गंगा के पर्यायवाची शब्द हैं। साठवां प्रश्न है, आदि से अंत तक के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उपयुक्त होगा? तो आदि से अंत तक के लिए एक शब्द होता है आदोपांत, बी विकल्प से हो जाएगा। और इकसठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए सही शब्द का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ आप देख सकते हैं, पहला ये ऑप्शन है कि जो सब कुछ जानता हो उसके लिए अल्पज्ञ है, तो यहाँ आपसे सब सही शब्द पूछा गया है कि प्रयोग हुआ है, तो ये तो आपका सही शब्द नहीं है। बी है शक्ति की उपासना करने वाले को शाक्त कहते हैं, बिल्कुल सही है आपका। और सी है शिव का उपासक को वैष्णव, गलत है, शिव के उपासक को शैव कहते हैं। जो हमेशा रहे क्षणभंगुर, वो शाश्वत कहलाता है, ना कि क्षणभंगुर, तो ये भी है जो है आपका गलत है। तो आपका जो है पूछा गया सही कौन सा है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। और बासठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से अनुगामी शब्द के लिए कौन सा वाक्यांश प्रयुक्त होगा? तो अनुगमन करने वाले को अनुगामी कहेंगे, सी ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से किस युग्म में सही विलोम शब्द का प्रयोग नहीं हुआ है? तो लाभ हानि सही है, इच्छा अनिच्छा ये भी सही है, बंधन मुक्ति ये भी सही है, जय विजय, जय विजय नहीं जय पराजय होता है। तो डी ऑप्शन यहाँ आपसे पूछा गया है कौन सा विलोम शब्द का प्रयोग सही नहीं हुआ है किसमें, तो डी ऑप्शन में सही नहीं हुआ है। और अगला प्रश्न है, किस वाक्यांश के लिए सही शब्द नहीं लिखा गया है? तो यहाँ जो है आपका बी ऑप्शन यहाँ से हो जाएगा, जिसके प्रति गहरा लगाव हो वह विरक्त जो है दिया गया। तो यहाँ पूछा गया सही शब्द नहीं लिखा गया, तो बी ऑप्शन सही नहीं लिखा गया। विरक्त जो है वह होता है कि जो किसी आसक्ति से विमुख हो उसे हम विरक्त कहेंगे, तो यहाँ बी ऑप्शन सही है। बाकी सभी सही हैं, जिसे रोका ना गया हो उस अनिरुद्ध सही है, जो क्षमा करने योग्य हो क्षम्य, और जो शब्दों में व्यक्त न किया जा सके अनिर्वचनीय, तो बाकी सही है, बी ऑप्शन सही नहीं है यहाँ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से गृह का पर्यायवाची शब्द नहीं है कौन सा? तो भद्रा, भद्रा जो है यह गृह का पर्यायवाची नहीं है, बाकी सभी गृह के पर्यायवाची यानी कि घर के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो यहाँ आप देख सकते हैं सी ऑप्शन में कि लिखा हुआ है मीरा एक प्रसिद्ध कवि थी, गलत है, मीरा एक प्रसिद्ध कवयित्री होना चाहिए यहाँ। अगला जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बिजली का पर्याय नहीं है, यानी कि पर्यायवाची नहीं है? तो यहाँ बी ऑप्शन से हो जाएगा श्लाघा, तड़ित, चपला, सौदामिनी, ये सभी बिजली के पर्यायवाची शब्द हैं। और अगला प्रश्न है, किस विकल्प में तत्सम शब्द का तद्भव नहीं है? तो यहाँ आप देख सकते हैं ए ऑप्शन में स्पर्श, छूना दिया गया है, ये जो है आपका आ, सही नहीं है। बाकी श्रेष्ठ, सेठ, श्रेष्ठी, उसके बाद जो है रानी का तत्सम रागी होता है, सियार का तत्सम होता है श्रृंगार, बाकी सभी सही है, ये ऑप्शन आपका सही नहीं है। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रकाश का पर्याय नहीं है, यानी कि पर्यायवाची नहीं है? तो नंदिनी, डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। बाकी प्रभा, ज्योति, दीप्ति, ये सभी प्रकाश के पर्यायवाची शब्द हैं। अगला जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो यहाँ आप देख सकते हैं परिश्रम गलत लिखा हुआ है, और पड़ो पड़ोसी लिखा हुआ है, ये भी गलत है। परिषद द में जो है हलंत होना चाहिए। परिमार्जित ये आपका शुद्ध है। तो पूछा गया शुद्ध शब्द आपको कौन सा है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में व्यष्टि शब्द का विलोम शब्द कौन सा होगा? तो व्यष्टि का विलोम होता है समष्टि। निम्नलिखित में से भौरा का तत्सम बताना है कौन सा होगा? तो भौरा का तत्सम हो जाएगा भ्रमर, बी ऑप्शन से हो जाएगा सेवेंटी टू का। सेवेंटी थ्री क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन करें। तो यहाँ जो है आपका सी विकल्प से हो जाएगा उपालंब, ये उलाहना का तत्सम होता है उपालंब, उलाहना का तत्सम होता है उपालंब। बाकी भौरा जो है तद्भव है, तत्सम होता भ्रमर होगा, आंवला आमलक होगा, सुई सूचिका होता है तत्सम। अगला जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से शेर का पर्यायवाची नहीं है कौन सा? तो यहाँ सी विकल्प से हो जाएगा हस्ती, हस्ती या शेर का पर्यायवाची नहीं है, मृगराज है, शार्दुल और नाहर ये सभी शेर के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पत्थर शब्द का पर्यायवाची नहीं है कौन सा? तो यहाँ आप देख सकते हैं पर्ण, पर्ण किसका ये पर्यायवाची है तो पत्ता का है। बाकी प्रस्तर, पाहन और पाषाण ये सभी पत्थर के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन तत्सम तद्भव युग्म सही नहीं है?
तो यहाँ ए में दिया गया यव जौ सही है, छकड़ा सकट ये भी सही है, कौड़ी कपार्दिका ये भी सही है, जीर्ण सीढ़ ये आपका सही नहीं है। तो डी डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा आपका। पूछा गया तद्भव युग्म सही नहीं है, तद्भव तत्सम कौन सा? और अगला प्रश्न है किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध हैं? तो यहाँ आप देख सकते हैं ए ऑप्शन में सभी शुद्ध हैं, दुसाध्य, त्रैमासिक, तिलांजलि और द्वंद्व ये सभी सही रूप में लिखे हुए हैं। बाकी किसी भी ऑप्शन में आप देख सकते हैं सही नहीं लिखा हुआ है। डी में श्रृंखला सही है, वैमनस्य सही है, विरहड़ी सही है, लेकिन सीवर जो है शिविर होना चाहिए, शिव सीवर नहीं, तो ये भी गलत है। पिपीलिका, निशंस, धनष्टि, शांति, शांति आपका गलत लिखा हुआ है। बाकी आप देख सकते हैं ध्यातव्य होता है ना कि ध्यातत्य होता है, ये भी गलत है। तो ए ऑप्शन जो है यहाँ सही है। अगला जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो यहाँ समर्पण आपका सही लिखा हुआ लिखा हुआ है, बाकी सम्मान नहीं सम्मान होता है, समीक्षा गलत लिखा हुआ है, संसारिक नहीं सांसारिक होता है, सा पर आक मात्रा होगा यहाँ, सा पर आक मात्रा। अगला जो प्रश्न है आपका, कटी और श्रोणी ये शब्द निम्नलिखित में से किस अंग के पर्यायवाची हैं? तो यह कमर के पर्यायवाची हैं, सी ऑप्शन से हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सार्वजनिक शब्द के लिए कौन सा वाक्यांश उपयुक्त होगा? तो यहाँ बी ऑप्शन से हो जाएगा, सर्वसाधारण से संबंधित को जो है हम सार्वजनिक कहेंगे, बी ऑप्शन सही है यहाँ। अगला प्रश्न है, जो व्यक्ति विदेश में रहता हो वाक्यांश के लिए सही शब्द होगा तो वह अप्रवासी कहलाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और कौन से समूह में तत्सम तद्भव शब्दों का सही युग्म नहीं है? तो यहाँ आप देख सकते हैं डी ऑप्शन में हरिद्रा हसी दिया गया, जबकि हल्दी का होता है हरिद्रा। तो बाकी सभी सही हैं, आधा अर्ध, भौरा भ्रमर, धुआं धूम्र, ये सभी सही हैं। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है कौन सा? तो यहाँ आगामी आपका सही लिखा हुआ है, बाकी आप देख सकते हैं यहाँ आशीर्वाद लिखा हुआ है, जबकि ए पर आक मात्रा होगा यहाँ आशीर्वाद। तो अंत अंत्यक्षरी लिखा हुआ है, ये भी गलत है। डी ऑप्शन आहार जो है गलत लिखा हुआ है, आहार होना चाहिए, आहार लिखा हुआ है। और अगला जो प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से चंद्र का पर्यायवाची है कौन सा? तो मयंक ये चंद्र का पर्यायवाची हो जाएगा, ए विकल्प सही है। अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है कौन सा? तो यहाँ भगवान सही लिखा हुआ है, मूल्यवान भी सही लिखा हुआ है, विराट भी सही लिखा हुआ है, शोषक ये आपका गलत लिखा हुआ है, शोषक जो है आपका इस तरह सही होगा। अगला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो यहाँ आप देख सकते हैं बी ऑप्शन में इस पुस्तक में दस अध्याय लिखा हुआ है, यहाँ अध्याय गलत लिखा हुआ है, अध्याय होता है, इस पुस्तक में दस अध्याय हैं।
नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से अज्ञेय शब्द के लिए उचित वाक्यांश का चयन कीजिए। तो जो कुछ नहीं जानता हो उसके लिए अज्ञेय का यूज किया जाता है, बी विकल्प से हो जाएगा। और अगला है कौन सा विलोम युग्म सही नहीं है। पहला दिया गया दीवा दिन, तो पहला ही जो है आपका शुद्ध नहीं है। बाकी तरल ठोस सही है, तामसिक सात्विक सही है, जंगम अस्थावर सही है। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से नौका का पर्यायवाची है कौन सा, तो तरड़ी हो जाएगा, ए विकल्प से हो जाएगा, है नौका का पर्यायवाची तरड़ी होगा। और अगला जो प्रश्न है निम्नलिखित में से तरुण शब्द का विलोम है कौन सा, तो तरुण का विलोम हो जाएगा वृद्ध, बी विकल्प से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है कौन सा, तो आप देख सकते हैं हाथ, हाथ क्या है, तद्भव शब्द है और इसका तत्सम होता है हस्त, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है अतिथि शब्द का सही विलोम क्या होगा, तो अतिथि का विलोम हो जाएगा आति आतिथेय, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस विकल्प में सही विलोम का प्रयोग हुआ है, तो यहाँ आप देख सकते हैं सी ऑप्शन में सापेक्ष निरपेक्ष, ये आपका सही विलोम है। बाकी अनुलोम अनुकूल गलत है, कृत्रिम कृपा ये भी गलत है, स्वस्थ प्रसन्न ये जो है गलत लिखा हुआ है, तो सी ऑप्शन जो है सही विलोम है, सापेक्ष का विलोम होता है निरपेक्ष। अगला जो प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द खल का विलोम होगा, तो खल यह दुष्ट का जो है पर्यायवाची होता है, तो दुष्ट का विलोम सज्जन हो जाएगा, यहाँ डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है निम्नलिखित में से कदली शब्द का तद्भव रूप कौन सा होगा, तो कदली का तद्भव होता है केला, और केला का तत्सम पूछा जाए तो कदली होगा, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है कौन सा, तो यहाँ आप देख सकते हैं व्याघ्र, यह बाघ का तत्सम होता है, तो ए विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला जो क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा ईश्वर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो परमात्मा, जगदीश और प्रभु ये सभी ईश्वर के पर्यायवाची होते हैं, और देवराज जो है यह ईश्वर का पर्यायवाची नहीं है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है दुर्लंघ्य शब्द के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वाक्यांश उपयुक्त होगा, तो जिसे लांघना जो है कठिन हो उसे दुर्लंघ्य कहेंगे, तो यहाँ दिया गया जिसे पार करना कठिन हो, लांघना या पार करना एक ही है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव तत्सम युग्म अनुपयुक्त है, यानी कि सही नहीं है, तो पहला है रस्सी रज्जु सही है, और बी दिया गया दिया सलाई माचिस, ए जो है आपका अनुपयुक्त है, तिनका तृण ए भी सही है, पीठ पृष्ठ ए भी सही है, तो बी ऑप्शन यहाँ आपका सही हो जाएगा। पूछा गया कौन सा अनुपयुक्त है। और अंतिम जो प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य है कौन सा, तो यहाँ जो है सी ऑप्शन सही होना चाहिए, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया, ये आपका शुद्ध वाक्य है। बाकी ए ऑप्शन में आप देख सकते हैं कित-, कितना गठित, तो गठित नहीं होता है, गठिल होता है, तो इसलिए ये आपका गलत हो जाएगा। राजा दशरथ के चार पुत्र और एक पुत्री थे, गलत हो गया है। राजा दशरथ के चार पुत्र और एक पुत्री थी, ऐसा होना चाहिए। और मैंने गुरु का दर्शन किया, ये भी जो है आपका गलत लिखा हो, तो मेरे हिसाब से सी ऑप्शन यहाँ सही होना चाहिए। तो दोस्तों जो है ये था आपका vidhan sabha roaro का आज का पेपर। तो यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। जो लोग इसका जो है पीडीएफ जो है लेना चाहते हैं वो टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे दिया गया है टेलीग्राम का, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों यदि आप यूपी के किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी से जुड़ के आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा प्ले स्टोर पर जाके। मैं आपको प्रोसेस बता दे रहा हूं कि आपको इंस्टॉल कैसे करना है और वीडियो कैसे आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा, इस तरह जो है हो जाएगा आपका। उसके बाद मोबाइल नंबर के थ्रू आपको वहाँ साइन अप करना है। तो आपको साइन अप करने के लिए सबसे पहले मोबाइल नंबर डालेंगे, उसके बाद ओटीपी जाएगा उस मोबाइल पे। आप ओटीपी जैसे ही फिल करेंगे तो आपसे इस तरह खुलकर आ जाएगा। आप मैनेज गोल सेलेक्ट करेंगे, यानी आप किस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, तो आपको सेलेक्ट क्या करना है, यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी। उसके बाद फ्री लाइव क्लासेस पर आपको जो है टिक करना है। उसके बाद जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आप खुल करके जो है आपके सामने इस तरह आ जाएगा इंटरफेस, और आप जो है उस पर क्लिक करेंगे वीडियो पे, तो आपसे मांगा जाएगा enter invite code to unlock your free plan, यानी कि आपका फ्री प्लान को अनलॉक करने के लिए एक कोड मांगा जाएगा। तो आपको कोड क्या यूज करना है, exam learner, E X A M L E A R N E R. जैसे ही आप ये कोड वहाँ फिल करेंगे उसके बाद नीचे अनलॉक का बटन जो है वह ग्रीन हो जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपका वह वीडियो अनलॉक हो जाएगा और उसे आप आसानी से देख सकते हैं। तो ये कोड यूज जरूर कीजिएगा वीडियो को अनलॉक करने के लिए, Examlearner. और आपको बता दें कि जो कोर्सेज अवेलेबल हैं यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी के रिगार्डिंग आप देख सकते हैं यहाँ प्लस सब्सक्रिप्शन पर। यूपी ट्रिपल एस सी का लोअर फाउंडेशन बैच है, ये छब्बीस जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, पाँच मंथ का पूरा कोर्स है ये, जिसमें पूरा आपको कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा। उसके बाद यूपीपीसीएस का है मेंस ऑप्शनल ज्योग्राफी और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ये भी आपका छब्बीस जनवरी से छब्बीस जनवरी से स्टार्ट हो रहा है और छः मंथ का ये कोर्स है। यूपीपीसीएस प्रीलिम्स बैच, ये भी आपका छब्बीस जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, ये भी पूरे छः महीने का कोर्स है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दे दिया गया है सबका, आप वहां से जाके देख सकते हैं। यूपी लेख लेखपाल है, यूपीएसआई बैच है, तो जिस भी कोर्स से को आप लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। और हमारा रेफरल कोड आप यूज जरूर कीजिएगा Examlearner, जिससे आपको जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा आसानी से। आप देख सकते हैं कोर्सेज जो भी अवेलेबल हैं यहाँ पे, जो बैच लॉन्च है वो आपके सामने है।
और आपको बता दें कि जो आप सब्सक्रिप्शन लेंगे अनअकैडमी पर, एक मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो एक्चुअल प्राइस इसका चौदह सौ रुपये है। यदि आप वही हमारा रेफरल कोड यूज करेंगे Exam Learner तो प्राइस आपको पे कितना करना होगा, बारह सौ साठ रुपये। और थ्री मंथ का सब्सक्रिप्शन लेने पे पैंतीस सौ रुपये एक्चुअल प्राइस है, यदि रेफरल कोड यूज करेंगे तो इकतीस सौ पचास पे करना है। छः मंथ का पाँच हज़ार छः सौ फीस है, लेकिन यदि रेफरल कोड आप यूज करेंगे तो आपको पाँच हज़ार चालीस ही पे करना है। बारह मंथ का जो है फीस सात हज़ार रुपये है, रेफरल कोड के साथ यदि आप पे करेंगे तो तिरसठ सौ रुपये ही आपको देना होगा। और चौबीस मंथ का यदि लेते हैं आप सब्सक्रिप्शन तो चौरासी सौ रुपये फीस है, लेकिन आप रेफरल कोड हमारा यूज करेंगे तो सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये ही आपको पे करना है। जिससे जो है यदि आप रेफरल कोड हमारा यूज करेंगे तो आपको टेन परसेंट का तत्काल जो है वहाँ डिस्काउंट मिल जाएगा। और आपको बता दें कि अनअकैडमी का फ्री जो वीडियो प्लस पर है उसको देखने के लिए भी आप हमारा referral code exam learner use कर सकते हैं अनलॉक करने के लिए, तो ये याद जरूर रखिएगा। और इसके लिए सबसे पहले आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा। प्ले स्टोर से जाके आप सबसे पहले ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, फिर जो है मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन करके आप आसानी से जो है देख सकते हैं।